हेलो स्टूडेंट्स, आज हम अपना नया टॉपिक humanneeds, house और clothes के बारे में पढ़ेंगे। humanneeds यानी कि लोगों की ज़रूरत और house एंड clothes मतलब house हमारे लिए क्यों ज़रूरी है, कैसा house होना चाहिए, किस तरीके की clothes हम पहनते हैं या किस किस तरीके के clothes होते हैं, इन सब के बारे में हम इस टॉपिक पे पढ़ेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कीवर्ड्स देख लेते हैं। कीवर्ड्स में फर्स्ट है आपका igloo, a house made of snow. जो हाउसेज हमारे स्नो से बने होते हैं उन्हें हम इग्लू कहते हैं। सेकेंड है हमारा नेचुरल फाइबर। नेचुरल फाइबर वो फाइबर होते हैं जो हमें प्लांट्स और एनिमल्स से मिलते हैं। नेक्स्ट है हमारा सिंथेटिक फाइबर। सिंथेटिक फाइबर वो होते हैं जो हमें, जो हम खुद बनाते हैं, यानी कि मैनमेड होते हैं। फाइबर्स, फाइबर वो होता है एक मटेरियल जो कि थ्रेड से मिलकर बना होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। house, our house, हमारा house क्या होता है? हम सभी जानते हैं कि हम होम, शेल्टर या फिर घर, कपड़े, खाने की कितनी ज़रूरत है। लेकिन ये होम होता क्या है, शेल्टर होता क्या है? घर एक हट, बंगलो या फिर हट हो सकती है जो हमें गर्मी, सर्दी, रेन, एनिमल और एनिमीज से भी बचाता है। अगर हम अपने house में होते हैं तो हम सेफ फील करते हैं। गुड house में हमें कंफर्ट और पीस लगती है। कंफर्ट मीन्स आराम और शांति भी लगती है। देखो यहाँ पर, अ, पिक्चर में दो पेरेंट्स यहाँ पर हैं, पेरेंट्स हैं और एक बेबी है जो कि बहुत, अ, इंजॉय कर रहे हैं अपने घर में। तो that means हमारा जो घर होता है वो हमें बहुत ही शांति और बहुत ही कंफर्ट महसूस कराता है। चलिए आगे पढ़ते हैं। सेकेंड है आपका material use to make houses. House को बनाने में क्या-क्या मटेरियल यूज़ किया जाता है उसको हम, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। house को बनाने के लिए डिफरेंट टाइप के मटेरियल की ज़रूरत होती है। पक्के house को बनाने के लिए iron, cement, wood, bricks, steel, glass और एल्यूमिनियम की ज़रूरत होती है। चलिए ये देखिए यहाँ पर ग्लास की फ़ोटो आपको दिखाई हुई है, आयरन रोड्स की, सैंड की, सैंड मतलब मिट्टी, ब्रिक्स यानी कि ईंटें, सीमेंट का यहाँ पर आपको एक पैकेट दिखाया हुआ है। तो इन सब चीज़ों की हमें ज़रूरत पड़ती है पक्का house बनाने के लिए। पक्का house मतलब जो हमारा घर ईंटों से मिलकर, ईंटों से, सीमेंट से, लोहे से और सैंड से और ग्लास से मिलकर बना हुआ होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है हमारी qualitiesofagoodhouse. गुड house की बहुत सारी क्वालिटीज़ होती हैं। गुड house की एक क्वालिटी यहाँ पर लिखी हुई है हमारी। गुड house कैसा होना चाहिए? एक गुड house एरी, हवादार, वेल वेंटिलेटेड होना चाहिए। इसके अंदर सनलाइट भी आनी चाहिए क्योंकि सनलाइट जर्म्स को मारती है। और फ्रेश एयर क्यों आनी चाहिए? क्योंकि फ्रेश एयर की वजह से ही हम ब्रीथ कर पाते हैं। सुबह के टाइम हमें विंडो ओपन करनी चाहिए जिससे फ्रेश एयर अंदर आ सके। चलिए आगे देखते हैं। आगे बहुत, अ, सारी यहाँ पर क्वालिटीज़ बताई हुई हैं जो कि अभी हमें पढ़नी है। देखिए यहाँ पे पिक्चर में आपको एक, अ, पिक्चर दिखाई हुई है जिसमें एक घर बना हुआ है और उसमें दो बच्चे खेल रहे हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं पढ़ना। एक गुड हाउस में ओपन एरियाज होने चाहिए, जैसे कि बालकनी, वरांडा, जहाँ पर हम लोग बैठ के खेल सकते हैं और बैठ के पढ़ भी सकते हैं और फ्रेश एयर भी फील कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे, अपने घर के आसपास हमें ज़्यादा से ज़्यादा ग्रीन प्लांट्स लगाने चाहिए, क्योंकि ब्रीथ करने के लिए हमें ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है और वो हमें कहाँ से मिलती है? ट्रीज से मिलती है। नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे, गुड हाउस में विंडोज़ और डोर भी होने चाहिए, लेकिन विंडोज़ और डोर पर क्या लगी होनी चाहिए? वायर नेटिंग यानी कि जाली लगी होनी चाहिए, जिससे मक्खी मच्छर अंदर ना आए और फ्रेश एयर और लाइट अंदर आती रहे। तो देखो यहाँ पर हमें बिल्कुल सेम टू सेम ऐसा ही यहाँ पर पिक्चर में ऐसा घर दिखाया हुआ है जिस तरह की हमें क्वालिटीज़ बताई गई हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है हमारा सेम क्वालिटीज़ ही है। देखिए यहाँ पर कितने अच्छे से सब कुछ वेल तरीके से रखा हुआ है एकदम जगह पे अपनी। तो पढ़ते हैं अपनी क्वालिटीज़। गुड हाउस में प्रॉपर पानी के निकलने का प्लेस भी होना चाहिए। जैसे किचन में कई बार क्या हो जाता है, ब्लॉकेज हो जाती है, पानी निकल नहीं पाता, तो उससे क्या होता है हमारे किचन में स्मेल भी हो जाती है, मक्खी मच्छर भी हो जाते हैं। तो प्रॉपर पानी निकलने का स्पेस होना चाहिए। जितने भी ड्रेन्स होते हैं प्रॉपरली कवर्ड होने चाहिए, जिससे मक्खी मच्छर घर के अंदर ना आए। क्योंकि मक्खी मच्छर से क्या हो जाता है, मक्खी मच्छर के आने से मच्छर हमें काटते हैं, जिससे हमें मलेरिया, डेंगू जैसी बीमारियां हो जाती हैं। किचन को हमें साफ़ रखना चाहिए और चीज़ों को कवर करके भी रखना चाहिए। देखिए यहाँ पे कितनी अच्छी किचन दिखाई हुई है, यहाँ पे पिक्चर में बहुत अच्छी सी किचन दिखाई हुई है, कितना सामान जो है वो सारा का सारा अपनी अपनी जगहों पर रखा हुआ है। चलिए कुछ और क्वालिटीज़ देखते हैं अब आगे। कूड़ा या वेस्टेज को हमें कवर्ड डस्टबिन में डालना चाहिए। देखिए यहाँ पे पिक्चर भी दिखाई हुई है कि यहाँ पे आपको कवर्ड डस्टबिन दिखाया हुआ है, जिसमें हमें अपना जो भी कूड़ा होता है या वेस्टेज होती है उसको डालना चाहिए। रोज़ हमें डस्टिंग करनी चाहिए, अपने घर की डस्टिंग भी करनी चाहिए, ताकि जो जितने भी हम यूज़ करते हैं अप्लायंस, जैसे चेयर हो गई या किचन में बहुत सारे अप्लायंसेस हम यूज़ करते हैं, वो हमारे साफ़ रहे। फ्लोर को भी क्लीन और ड्राई रखना चाहिए। देखिए यहाँ पे ड्राइंग रूम कितना अच्छा बनाया हुआ है, यहाँ पे फर्श अगर साफ़ रहेगा तो ही तो वो अच्छा लगेगा देखने में। सभी चीज़ों को प्रॉपर प्लेस पर रखना चाहिए, क्योंकि अगर हम प्रॉपर प्लेस पर रखेंगे तो हमारा घर साफ और अच्छा और स्वस्थ दिखेगा, स्वच्छ दिखेगा। चलिए कुछ क्वेश्चंस अब हमारे माइंड में आते हैं जिन्हें हम देख लेते हैं।
Is your house a good house? क्या आपका house गुड house है? अगर आपने अपने house को साफ रखा है, क्लीन रखा है, ड्राई रखा है तो आपका house अच्छा है। तो इसका आंसर क्या होगा? Yes. How can you say? आप कैसे कह सकते हैं? Because we keep our house clean. हम अपने house को क्लीन रखते हैं और हम अपनी सारी चीज़ों को जगह पर रखते हैं। What will happen if water gets block in your house और gets collected outside your house? आप क्या करोगे अगर पानी आपके घर के अंदर ब्लॉक हो जाए और बाहर भी आपके कलेक्ट हो जाए घर के बाहर, तो हमें क्या करना चाहिए? We should repair that blockage. हमें वो ब्लॉकेज को रिपेयर करना चाहिए और शुड कवर ड्रेनेज सिस्टम, और जितने भी ड्रेनेज सिस्टम है जहाँ पर पानी इकट्ठा हो रहा है उसको हमें कवर करके रखना चाहिए ताकि पानी से कोई भी मक्खी मच्छर ना बने। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, जो है हमारा clothes. Clothes हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ये सबको पता है। लेकिन clothes की क्या क्या क्वालिटीज़ होती हैं, क्यों चाहिए हमें इतना clothes? What is clothes? क्या होते हैं clothes? We should need to cover our body. हमें अपनी बॉडी को कवर करने के लिए clothes की ज़रूरत होती है। एज we know that हम clothes में कितने ब्यूटीफुल लगते हैं और clothes हमें क्या कर सकते हैं? क्लोथ हमें हीट, कोल्ड, डर्ट और इंसेक्ट की जो बाइट होती है, मच्छी मक्खी मच्छर काट लेते हैं ना, उनसे प्रोटेक्ट करते हैं। यहाँ पर हमारे दो तरीके के फाइबर्स दिखाए हुए हैं जिनसे हमारे कपड़े बनते हैं। कौन-कौन से दो तरीके के होते हैं? नेचुरल फाइबर और मैन मेड फाइबर। अभी हमने पढ़ा था ना थोड़ी देर पहले कि नेचुरल फाइबर क्या होते हैं। नेचुरल फाइबर वो फाइबर होते हैं जो हमें नेचर से मिलते हैं, और मैन मेड फाइबर कौन से होते हैं? जो हम खुद बनाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, टाइप ऑफ clothes पर आ जाते हैं अब हम। हमें कॉटन प्लांट्स कहाँ से मिलती है? कॉटन प्लांट से हमें कॉटन मिलती है, जूट प्लांट से हमें जूट मिलता है, रबड़ प्लांट से हमें रबड़ मिलती है और शीप से हमें वूल यानी कि ऊन मिलती है। और सिल्क वॉर्म से हमें क्या मिलता है? सिल्क मिलता है। देखो यहाँ पर जूट प्लांट दिखाया हुआ है जिससे हमारा जूट बैग बनता है। और पीछे वाले पेज पर हमें देखो कॉटन प्लांट दिखाया हुआ था जिससे हमारी कॉटन की शर्ट बनती है। और यहाँ पर देखो रबड़ के शूज़, रबड़ के ट्री से हमें जो रबड़ मिलती है उससे हमारे रबड़ के शूज़ बनते हैं। शीप से हमें वूल मिलती है तो हमारा स्वेटर बनता है। सिल्क वॉर्म, सिल्क वॉर्म भी तो देखो यहाँ पे एक इंसेक्ट होता है ना, उससे हमें सिल्क मिलती है तो सिल्क की हम हमारी मम्मी साड़ी पहनती हैं। चलिए आगे पढ़ते हैं।
Man made fibre. Man made fibre कौन कौन से होते हैं? मैन मेड फाइबर वो होते हैं जो हम बनाते हैं, यानी कि हम लोग, यानी कि हम सब मिलकर बनाते हैं, जो फैक्ट्री में बनते हैं, जैसे कि नायलॉन, रायन फाइबर जो होते हैं ना, वो सारे के सारे मैन मेड फाइबर होते हैं। जब मशीन में धागों को डालकर बुनाई की जाती है ना, तो इस तरीके के फाइबर्स बनते हैं। समर्स में हम जूट और कॉटन के clothes पहनते हैं। ये clothes हमारी बॉडी को ठंडा रखते हैं और जो हमारे अंदर स्वेटिंग होती है ना, पसीना आता है, उसको भी सोख लेते हैं। इसी तरीके से जो वुलन clothes होते हैं या सिल्क क्लोथ होते हैं, वो हम विंटर में पहनते हैं, क्योंकि ये हमारी बॉडी को क्या करते हैं, गर्म रखते हैं। और ठंडे एरिया जहाँ पे बहुत ठंड पड़ती है, बहुत सारी स्नो पड़ती है, वहाँ के लोग क्या करते हैं, अपनी बॉडी को फर वाले कपड़ों से कवर करके रखते हैं, क्योंकि फर वाले कपड़ों में बहुत गर्मी होती है। और रेनी सीज़न में हम लोग क्या यूज़ करते हैं? रेनी सीज़न में हम लोग अम्ब्रेला और रेनकोट यूज़ करते हैं। देखिए यहाँ पे पिक्चर में फर्स्ट जो पिक्चर है उसमें एक बेबी है, उसने कॉटन clothes पहने हुए हैं क्योंकि गर्मी है। सेकंड पिक्चर में रेनी सीज़न है तो अम्ब्रेला और रेनकोट यूज़ किया हुआ है। थर्ड पिक्चर में बहुत ज़्यादा ठंड है तो क्या किया है, वुलन clothes को उन्होंने पहना है। Hope you like this video. Thank you.